नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चीर परीची दोस्तों पस्तित हूँ, आप सभी की सेवा में कुछ एक बहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके, जहां दोस्तों, अक्सर आप देखते हैं कि हमारी लाइफ में सबसे बड़ा प्रोब्लिम क्या होता है, जब हमारे बाल फॉल होने लगता है, यानि कि गिरने लगता है, कई लोगों के बाल रुखे हो जाते हैं, यानि कि तूटते हैं बहुत जादा ज़्णने लगते हैं, उंको प्रोब्लिम होती है, नहीं समझ में आता है कि इसमें क्या करें, और सही दवा क्या होगी इसके लिए, तो आज हम इसी से रिलेटेड आज ओश्रधी लेकर के आए हैं जो कि घरेलू ओश्रधी है अगर आप इसका प्रियोग करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके बाल नेचुरली ढंग से हेल्दी और ग्लोविंग हो जाएंगे इसके साथ नेचुरल कलर में भी आ जाएंगे होता है अक्सर कि आप बाहर जाते हैं पोलूशन की वज़र से बाल खराब हो जाते हैं हमारे सही देख रेख नहीं हो पाती है या फिर डेंडरक बहुत जादा हो जाते हैं बालों में तो भी प्रोब्लम होती है तो इसलिए आज हम आप सभी के लिए ये जाहिए होगा तो करना क्या है आपको विधी पे ध्यान दीजे धंग से करना क्या आपको कि तोरई के छोटे छोटे टुकडे कर लेने हैं आपको बिना छिलका उतारे उसको केवल धोना है पानी में आपको और उसको छोटे छोटे टुकडे में काट लेना है फिर इन टुकडों को आपको सुख बहा देना है जब यह अज्छे से सूख जाये अच्छे से इनको कूटी और पेश्ट सा बना लीजिए यानि कि तब इसका चूण बना लीजिए इस चूण को आप नर्योल ओयल में मिला हो जाए इसके बाद आपको क्या करना है चार दिन बाद इस मिश्टन को आपको निकालना है और पानी में डाल के आपको इसे उबालना है जब यह अच्छे से उबल जाए तो इसे छान करके इसका पानी ले लीजे वो इसी से आपको क्या करना है अपने सर में मालिश करनी है हर आपको हलके हाथों से फिंगर से बालों की मालिश करनी है जिसकी वज़ा से बाल तूटेंगे नहीं और बहुत ही हेल्दी ग्लोविंग मजबूत होते जाएंगे कुछ एक दिनों तक क्यूंकि तोरई में विटामिन C, कार्बोहाइटरेट, प्रोटीन सारी ये उपलब्ध हो ओयल बना लिया है उसके लिए लेकिन इसके साथ साथ तोरई का आप सबजी के रूप में भी इस्तेमाल जरूर करें, खाने में इस्तेमाल करेंगे तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, खास करके गर्मियों के मौसम में तो ये बेहद ही फायदे मौंद और लाफकारी स होता है आप सभी के लिए तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए तोरई के फायदों से रिलेटेड अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और बेहद ही महतोपून जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्त कर दोस्तों कर दोस्तों